गांव में विकास ना होता देख सत्ता का विकेंद्रीकरण कर panchayati rajya व्यवस्था का गठन किया गया। दो दो चुनाव हुए, अब तीसरे चुनाव की कवायद शुरू हो गई है, सरकार का स्तर से लेकर के प्रशासनिक स्तर पर। साथ ही चुनाव लड़ने वाले जनप्रतिनिधि भी चुनाव लड़ने की तैयारी में लग चुके हैं। लेकिन दो चुनाव के बाद भी गांव का विकास कितना हद तक हुआ, यही जानने अभी हम दुलदुलवा पंचायत में पहुंचे हैं। यहाँ हमारे साथ पंचायत के भी कई लोग हैं जो चुनाव लड़ने वाले हैं, जनप्रतिनिधि वो भी हमारे साथ हैं। हम पहले यहाँ जानेंगे कि दो दो चुनाव हुआ, गांव में विकास नहीं हो रहा था तो panchayati rajya व्यवस्था गठन हुआ। बत्तीस सालों के लंबी अवधि के बाद चुनाव पहला हुआ था। दो चुनाव के बाद स्थिति कितना बदला, कितना विकास हुआ?
अभी तक तो कोई विकास वैसा नहीं हुआ है, हैं। विकास के ओर पर अभी कोई ऐसा बर्ताव नहीं हुआ है, हैं। अब अबर बार में देखा जाए क्या होता है, कोशिश जहाँ तक हम लोग करेंगे।
विकास की आस जो होने वाले लोग दो चुनाव के बाद भी संतुष्ट नहीं हुए। क्या होना चाहिए था जो आस थी आप लोगों की विकास हो जाएगा, अब हमारा सरकार बन गया है, panchayati rajya व्यवस्था में हम आ गए हैं, लेकिन कितना हद तक विकास हुआ?
हमारा दुलदुलवा पंचायत में मेन चीज़ है कि हमारे यहाँ का लोकल जो है मुखिया दुलदुलवा गांव से नहीं हुए, हुए बगल के गांव पेशका से। उन्होंने जो भी विकास किया पेशका के किया, दुलदुलवा के लिए कोई विकास नहीं। दुलदुलवा में केवल उन्होंने दारू के चुलवाने का काम करवाया मुखिया पति राम प्रताप साहू जी। आज तक हमारे यहाँ जो भी लोग हैं केवल दारू से माने हमारा दुलदुलवा गांव अभी गमका हुआ है, जो सीजीएम वगैरह भी बेल देने के लिए किसी को तैयार नहीं है। यही मेरा मुखिया पति राम प्रताप साहू का भूमिका है। और उन्होंने अपना विकास किया, जो उनके पास रहने का कुछ नहीं था।
सर,
ये पंचवर्षा में उनका पत्नी गीता देवी अभी मुखिया हैं, ये पंचवर्षी में उन्होंने कम से कम पचास लाख रुपया से उन्होंने कमाया, इनमें कहीं कोई दुमत नहीं, उनका विकास हुआ।
जो जन जो जनप्रतिनिधि हैं उन्होंने अपना विकास किया, पंचायत का विकास नहीं किया।
पंचायत का
साथ ही बात अवैध शराब की आई तो हम खबर नवीस है, जब भी बात सामने आती है तो अवैध शराब के बनाने वाले हों जो गिरफ्तार होते हैं तो सबसे अधिक बात अगर आती है तो यही दुलदुलवा की आती है। सही बात है, निश्चित रूप से शराब के मामले में अवैध शराब की सबसे ज़्यादा जहां चुलाई होती है वह जिला में वह नाम दुलदुलवा ही है। भीखम जी हमारे साथ मौजूद, भीखम जी आप इधर आ जाइएगा। आप चुनाव लड़ने वाले हैं इस बार जो तीसरा चुनाव होने वाला है। अब तक इस गुजरे हुए वक्त में दो बार चुनाव जब हुआ, दस साल के अवधि में क्या देखा आपने, कितना विकास हुआ?
जहाँ तक ये त्रिदशीय पंचायत चुनाव होने जा रहा है, मुझे काफ़ी यह कहने में दर्द महसूस हो रहा है कि तीन पूरे देश के अंदर तीन ही सभा होते हैं और तीन ही पद के आसीन देश का प्रधानमंत्री, राज्य का मुख्यमंत्री और ग्राम प्रधान जो होते हैं, जो ग्राम की सरकार का वह मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री होता है। मुझे बहुत दर्द हो रहा है कि जैसा लोगों ने सोचा वैसा विकास के नाम पर यहाँ नगण्य है। भ्रष्टाचार में सारे लोग लिप्त हैं, कहना ही नहीं है कि यहाँ क्या हो रहा है। मैं इस बार चुनाव लड़ने जा रहा हूँ और दुलदुलवा पंचायत की ओर से किसी जाति विशेष का मैं उम्मीदवार नहीं हूँ, दुलदुलवा पंचायत का उम्मीदवार हूँ। मैं दुलदुलवा वासियों से नम्र निवेदन अपील कर रहा हूँ कि एक बार दुलदुलवा के धरती को परती मत छोड़ो भाई मेरे। उन्नीस सौ सैंतालीस के आज़ादी के बाद यह दुलदुलवा मुख्यालय बन गया, इसमें भी हमारी अहम भूमिका रही है। जो विगत की सरकार लालू जी ने कहा था कि संख्या जिसकी भारी हो गई वहाँ पंचायत मुख्यालय बना दो, और मुझे यह कहने में अतिशयोक्ति नहीं होगी कि निश्चित रूप से इस बार मैं पूरे ग्रामवासियों से अपील कर रहा हूं कि उन्नीस सौ सैंतालीस आज़ादी के बाद यह दुलदुलवा पंचायत देश आज़ाद हो गया, लेकिन दुलदुलवा आज़ाद नहीं हुआ। इस आज़ादी को मैं लड़ाई लड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। चापाकल हो, प्रधानमंत्री आवास हो, चाहे जितनी भी योजनाएं हैं, जो भी पंचायत के अधीन चौदहवें वित्त की पैसा जो है, ये सारे योजना पर बिल्कुल पारदर्शिता के साथ काम करूंगा। मैंने दो दो टर्म प्रखंड भी सूत्री प्रभारी रहा हूं और यह पता करने की चीज़ है, कोई भी कल भी रिश्वत, कोई प्रधानमंत्री आवास योजना में, कोई भी चापाकल में, अन्य योजना जो भी पंचायत से संचालित होते थे उसमें रिश्वत नाम का एक नया पैसा हम लोगों ने कभी और जनता के लिए हमेशा लड़ाई लड़ता रहा हूं और ख़ासकर अपने समाज के हित के बारे में और सभी वर्ग और सभी जाति धर्म के लोगों के हित में आने वाला समय में अगर काश आशीर्वाद मुझे प्राप्त हो गया तो यह करके दिखाऊंगा, इसमें कोई कसर नहीं मैं छोड़ूंगा।
भीखम जी का साफ तौर पर कहना है, इन्हें दर्द है, शिद्दत से उस दर्द को महसूस कर रहे हैं कि जो विकास होना चाहिए था जिस हद तक दुलदुलवा पंचायत का वो नहीं हुआ। दुलदुलवा जो इनका गांव है, उस दुलदुलवा के नाम पर पंचायत का नाम पड़ा, मुख्यालय हुआ, लेकिन वहाँ तक विकास नहीं पहुँचा। आज भी यह गांव, यह पंचायत विकास के मामले में अभी भी गुलाम है। क्या
अभी तक दो साल हो गया है यहाँ हॉस्पिटल बने हुए और यहाँ ना कोई डॉक्टर का व्यवस्था है, ना रोड का व्यवस्था है। नज़दीकी में ये गढ़वा से नौ किलोमीटर दुलदुलवा पड़ता है और हम लोग को जाना पड़ता है पंद्रह किलोमीटर। अभी तक यहाँ की सरकार चाहे यहाँ का कोई मुखिया प्रतिनिधि इसके विषय में कोई भी ध्यान नहीं दिया।
सबका, चाहे पंचायत के ग्रामीण हो या चुनाव जो लड़ने वाले हैं भीखम जी, सबका एक मत यही कहना है कि दो बार जो चुनाव हुए, इस दो बार के दरमियान भी जो भी जनप्रतिनिधि यहाँ निर्वाचित हुए उनके द्वारा कोई काम नहीं किया गया। आज भी यह पंचायत विकास की बाट जो रहा है। ऐसे में हम भी चाहेंगे कि इस बार जो भी जनप्रतिनिधि यहाँ से निर्वाचित हों वह कम से कम इस गांव का, इस पंचायत का ख्याल करें और जो गांव विकास की बाट आज इतने सालों से जो रहा है वहाँ विकास पहुँचे, लोग विकास से लाभान्वित हों। आशुतोष रंजन, bindash न्यूज़, दुलदुलवा पंचायत, गढ़वा।